पूल के सच जिन्दा है अप्तर भारत चुडो न्याय आत्रा में मनिपूर से हम महराष्टा गए और रास्ते में हजारों युवाव ने कंप्लेन की थी कि हिंदुस्तान में नॉन स्टॉप पेपर लीक होते हैं और आज आप सब को मालुम है कि नीट पेपर एंड युजीसी एनिटी के जो पेपर्स हैं वो लीक होए हैं और एक कैंसल भी हुआ है कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी ने युकरेन की लड़वाई रोक दी थी मतलब एक और देखे जो रूस और युकरेन के बीच में लड़ाई चल रही थी उसको रोक दिया था ब्रेक लगा दी थी इसरेल और गाजा के बीच में जो लड़ाई चल रही थी उसको भी नरेंद्र मोदी जी ने रोक दिया था मगर किसी ना किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे है उसको नरेंद्र मोदी रोक नहीं पा रहे है या रोकना नहीं चाहते है नुकसान स्टूडन्स का होता है जो हिंदुस्तान के स्टूडन्स है मैं जानता हूँ कि आप इन एक्जाम्स के लिए महीनों, सालों काम करते हो यह आपका फ्यूचर है और आपके फ्यूचर से खिलवार किया जा रहा है मध्यप्रदेश में व्यापम हुआ और अब उस व्यापम को नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है मैं इंस्टिटूशनल कैप्चर की बात करता हूँ मीडिया की बात करी अलग-लग हिंदुस्तान के जो संस्ता है उनकी बात की यही एजुकेशन इंस्टिटूशन में हो रहा है पेपर लीग का कारण है कि सारे के सारे वाइस चांसलर्स एजुकेशन सिस्टम को बीजेपी के लोगों ने उनकी पेरंट ओर्गनाईजेशन ने कैप्चर कर रखा है जब तक यह कैप्चर रिवर्स नहीं किया जाएगा तब तक पेपर लीग चलता जाएगा इस कैप्चर को फसिलिटेट नरेंदर मोधी जी ने किया है और यह एक एंटी नैशनल एक्टिविटी है क्योंकि यह देश का भविश्य है और इससे हिंदुस्ताइन के युवाव को स्ट्यूडन्स को जबरदस चोट पड़ती है इंक्वाईरी चल रही है एक को आपने कैंसल कर दिया है अब पता नहीं दूसरे को कैंसल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा पट कोई ना कोई तो इसके ये जिम्यदार है और उनको एक दम पकड़ा जाना चाहिए और उन पे आक्शन लिया जाना चाहिए आपके कोई सवाल हो साथियों मैं बुजारिश करूंगा सवाल आपके इसी विशे पर रिबस्रिश सुरी When I went on my भार्त ज्योड़ याटरा the second one throughout the route students were telling me that paper leaks are endemic in India they study they work hard honest students suffer and students who want to cheat benefit and this was repeated again and again and again and again now we are seeing an expansion of the idea of Vyapam across the country BJP states have had to deal with this Uttar Pradesh has had to deal with this Madhya Pradesh has been a center of this Gujarat has been a center of this and now they have expanded this idea to the rest of the country this is extremely damaging to students and it's happening because all our institutions have been captured our vice chancellors are placed not based on merit but because they belong to a particular organization and this organization and the BJP have penetrated our education system and destroyed it what was done by Mr. Narendra Modi to the economy with demonetization has now been done to the education system youngsters I want you to know that the reason this is happening and the reason you are suffering is because an independent objective education system has been demolished and it has been replaced by an education system that is captured by the BJP captured by their parent organization and until this capture is released you are going to suffer you are going to see cancellations of your exams you are going to see paper leaks again and again and again one paper has been cancelled we don't know what is going to happen to NEET but whatever happens it should not be done in a arbitrary fashion the rules that apply to one paper should apply to another paper and it is very important that the people who are guilty here are brought to book and they are punished thank you sir रावल जी, रावल जी मैं इधार हूँ, सवाल यह है कि जो एड्यूकेशन सिस्टम इस वक्त है और जिस तरीके से जो पेपर लिख हुए जिसका आरोप भी आपने लेगाया और जो सामने भी आया है, रद भी हुआ है कल परिशा, लेकिन सबसे बड़ा यह है कि बदलाओ क्य को हर पोस्ट पे यही डालते हैं, वाइस चांसलर की लिस निकाल लीजिए, पता लग जाएगा, तो इसको रिवर्स करना होगा, दूसरी बात मैनिफेस्टों में हमने साफ कहा कि पेपर लिख होने के बाद कारवाई करना एक बात है, बहुत जरूरी है, और स्ट्रिक कारव होनी चाहिए, मगर हमने यह भी कहा था, कि पेपर लिख होने से पहले जो सिस्टम्स हैं, जो यूनिवसिटी के एक्जैम्स के रूल्स हैं, इनको फिर से एसेस करना पड़ेगा, इनको स्टडी करकर री-डिजाइन करना पड़ेगा, यह दोनों काम हमने अपने तुम्हें साफ लिखे हैं और विपक्ट दबाव डाल कर ये दो काम सरकार से करवाने की कोशिश करेगा तुम्हें मुदाख बाल डाल करें तुम्हें सकते हैं जिस सरीके से अप आछ स्टुदेंट से मिल रहे हैं Let me answer the question. See, there is a huge pressure on our students and the pressure comes from a number of directions. The first direction is the large-scale unemployment that is there in the country. Everybody understands it. Everybody knows it. And one of the reasons the government suffered in this election was that all youngsters believe that Mr. Modi is incapable of solving the employment problem. So that's the first thing. Second thing is there is huge pressure because of this and there are very few avenues for students in all areas. So you've cut off the job avenue. Now you're cutting off the exam avenue. You're saying you can take an exam, you can study, you can work as hard as you want. On the last date we're going to tell you that the exam is cancelled. So, you know, that avenue is also shut. You've shut avenues like Agniveer. You've shut avenues like the public sector. So the youth of India have nowhere to go. It doesn't matter whether you're an IIT graduate, IIT student or you're trying to join the army. The youngsters in India simply have no way through. And it's not just an educational crisis. It's a crisis in pretty much every sphere that we're facing. Now, before the elections, it was very clear that there was massive control of the media, massive control of the other institutions, so people were quiet. Now people are very clear that we're sitting on a disaster. And we've got a government that is crippled, cannot do the job. It's literally walking around on one leg. Right? So, yes, it's a crisis. It's a profound national crisis. It's an economic crisis. It's an educational crisis. It's an institutional crisis. So, but I don't see any response. I don't even see the capability of a response. Right? So, No, no, no. One second. One second. Bihar, we've said that there should be an inquiry. And those who have done a paper leak, they should have done a work. For us, we should have done a work. vice chancellor बनाएंगे incapable लोगों को vice chancellor बनाएंगे exams के जो structures है exam लेने के structures है उनमें आप ideological लोगों को डालेंगे तो ये काम होगा ये इसका सबसे बड़ा कारण BJP and its parent organization ने जो capture किया है ये है और अगर आप culprit ढूनना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ जिन लोगों ने हिंदुस्तान के institutions को destroy किया है जो पहले objective हुआ करते थे impartial हुआ करते थे वो आज impartial नहीं है objective नहीं है, ideological बना दिये गए है और media को लोगों को in institutions में बठा दिया गया है इसका main कारण ये है और इसका आप epicenter देखिए पूरा देश जानता है युवाओं, आप सब जानते हो कि इसका पहले epicenter मध्यप्रदेश हुआ करता था वहाँ पे 40-50 लोगों की हत्या हुई थे ये तब शुरू हुआ था आप जानते हो कि गुजरात में उत्तर प्रदेश में और मध्यप्रदेश में इन चीजों का epicenter है और आप ये भी जानते हो कि BJP के लोग कहते हैं कि हमारी laboratory मध्यप्रदेश और गुजरात है तो laboratory से ये काम शुरू हुआ है और अब ये काम देश में फैल रहा है और आपका इससे नुक्सान हो रहा है जब तक ये reverse नहीं किया जाएगा जब तक हिंदुस्तान के institutions इनके हातों से नहीं चीने जाएगे और effective, honest, impartial लोगों के हाथ में नहीं जाएगे तब तक ये होता रहेगा और मैं आपको बतारा हूँ जब तक BJP रहेगी ये बढ़ता जाएगा जब तक ये बढ़ता जाएगा तर अब को लगए तर आपको लगए ट्रांस्परेंसी कहीं न कहीं खतम हो जारी क्योंकि वो एक agency वही सारा कंड़क्ट करा रही है तो आपने पार्लेमेंट में इस मुद्दे को उठाने को सुचा है कि NTO को कहीं खतम करने की ज़रू होता है या बदलाओ करने की ज़रू होता है अगर हिंदुस्तान में बहुत सारे honest लोग है बहुत सारे objective लोग है अगर objective लोगों को honest लोगों को आप ये काम दोगे पेपर लीग नहीं होगा अगर आप mediocre लोगों को राजनेतिक बेसिस पे ideological बेसिस पे चुन के करोगे तो ये काम होगा और ये मैं कह रहा हूँ दोराता जा रहा हूँ कि हर हिंदुस्तान की हर संस्ता को capture कर रखा है legal system को bureaucracy को intelligence agencies को investigative agencies को education system को अपने अपने महांगे रखी है सरकार से लेकिन सरकार के पहले ही सामने आगा है NTA को जो NTA है एजनसी उसको clean sheet एक तरीके से HRD minister ने पहले ही दे दी है तो सरकार का तो कहीना कहीं प्रक्षाब दिखाई देता है आगे आप लोग कैसे जाएंगे उनकी credibility इन बातों में है यही नहीं वो clean sheet दें उसका कोई मतलब ही नहीं है उनकी zero credibility है सब लोग जानते हैं कि epicenter मध्यप्रदेश गुजराथ और उत्तरप्रदेश सबसे जादा मेरे यात्राओ में सबसे जादा पेपर लिग के बाद गहीं आई थी उत्तरप्रदेश में आई थी मध्यप्रदेश में आई थी प्रफटेश में आई थी नच पर गुजराथ नच पर खुजराथ and you want it to be disbanded or something. No, I would say that if you let people who know how to run these things and you promote people based on merit, there are multiple ways in which you can do exams successfully. If on the other hand, you are constantly posting people who are mediocre, who do not have the skills to do these jobs, and you are posting them simply because they come from your same ideology, no system is going to work. You can change whatever system you want. If the people who are being put into that system are mediocre and being put in for the wrong reasons, it is never going to work. Sir, specifically on NEET examination, there is of course an investigation that is going on, but the scheduled counselling session has not been delayed. It is going to happen as per schedule. So do you think that this is a mere eyewash when it comes to the investigation, saying that investigation be ho re yeh, but then they are not delaying the session? Look, you can, they can eyewash whatever they want. But they are going to get such pressure from the opposition that they are going to think twice about whatever they are doing. Because we are not going to allow this type of activity to be done as far as our students are concerned. Our students sit there, they work, they spend months, they dream about these exams for years, they spend huge amount of money. So the opposition is simply not going to allow any of this eyewash that is taking place. We will make sure that we put so much pressure on them that this issue is resolved. Okay, general, last question. Sir, general, this is a question. Sir, general, this is a question. So, Rao ji, a very richest is a very difficult case that this case is taken place. So, this is a question, there is a very strange situation that the ROP is in the report, they are declaring that they got the paper before they got given up. So, the case is the paper leak. And the government, यह तरब से पहले तो क्लिंच अप्र लीक से इंकार कर दिया गया और बिल्कुल रडियो साइलेंस है तो यह जो स्टिती है रूपी कह रहे प्र लिख हुआ, मंत्री कह रहे नहीं हुआ इस पर आप प्या सोचते हैं no confidence motion silence is because sorry silence is because prime minister is crippled right now prime minister's main agenda is the speaker so he is not bothered about NEET, he is not bothered about all these things he is bothered about that my government is out here then my speaker is become right that is where he is right now that's where his mind is so essentially the main thing is that we have a government now right and a prime minister now who will find it very difficult to function, the prime minister if I might say so, is psychologically broken he has collapsed psychologically collapsed and he will struggle, knowing his personality he will struggle to run a government like this because his entire sense of running a government the idea of running a government Mr. Modi's idea is to generate fear in people to frighten people to make people not speak you are aware of that now what has happened is people are not scared of him and you saw the other day I think somebody in Bharatanasi itself threw a chappal on his car right so it's very clear the basic concept of Modi has been destroyed in this election if we were faced with a if right now you had a Vajpayeeji or a Manmohan Singhji they might be able to survive what they are faced with because there is humility there is conciliation there is respect that Narendra Modi does not believe in any of these things Narendra Modi believes my way or the I way and now suddenly he is found that earlier there were Congress people who were not scared of him now nobody in the country is scared of him right so psychologically it's almost a fatal blow for the Prime Minister and he is going to really struggle and of course now we have a stronger opposition so it's going to be interesting and quite a lot of fun thank you see what happened you had Narendra Modi ji concept and it started in Gujarat from Gujarat from Gujarat Gujarat model then it was national level what was the concept concept the concept was marketing 1000 crore की marketing और डर agency का डर media का डर सरकार का डर अब हुआ क्या अब देश में कोई उनसे डरता ही नहीं मतलब एक तरीके से रिडिकूल करते हैं जो पहले 56 एन की चाती थी अब नमबर तो नहीं रह सकता हूँ वर तीस बटतिस हो गई है तो अब पूरा जो डाचा था इतना बड़ा गुबारा था वो इतना बड़ा हो गया अब इससे मरेंद्र मोधी जी को psychological बहुत टेंशन होगा बहुत प्रोब्लम होगी क्योंकि उनका जो काम करने का तरीका है वो लोगों को डराने का है धमकाने का है अब वो डर चला गया आपने देखा पता नहीं देखा या नहीं वारा नसी में वो चपल मार दी किसी ने अब आप इमेजिन कीजिए चुनाव से पहले अगर को मानना भी जाता था डरता तो जो डरता हो गया खत्म हो गया और इंटर्नल भी प्रॉब्लम्स है इनकी पार्टी में पॉब्लम्स है इनके पैरेंट और्गेसेशन में इशूज है तो मेरा कहना है कि जो नरेंद्र मोदी का जो concept था उसको opposition ने demolished कर दिया, खतम कर दिया उसको आप 56 इनकी चाती कहा है उसको आप डर कहें, उसको आप बतलब जो बिग नरेंदर मोदी जी की जो इमिज्टि उसको फार दिया हमने, अब अगर वाजपाई जैसे लीडर होते, जो जिनमें humility थी, मनमान सिंग जी जैसे, जिनमें humility थी, लोगों की respect करते थे, बात सुनते थे, ऐसी situation वो काम निकाल सकत है, मगर यह नरेंदर मोदी जी की style ही नहीं है, नरेंदर मोदी जी मतलब किसी की सुन नहीं सकते, बिना force काम नहीं कर सकते, तो यह यह मामला है, और दूसरी बात, बहुत मजबूत opposition है, तो काफी मतलब interesting समय है, thank you.